सुप्रीम कोर्ट ने आबकारी नीति घोटाले के संबंध में सीबीआई द्वारा दर्ज भ्रष्टाचार के मामले में शुक्रवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जमानत दे दी। केजरीवाल को जमानत दिए जाने के तुरंत बाद आम आदमी पार्टी की हरियाणा इकाई के प्रमुख सुशील गुप्ता ने शुक्रवार को कहा कि पार्टी प्रमुख राज्य में चुनाव प्रचार करेंगे, जहाँ लोग बदलाव की उम्मीद कर रहे हैं। हरियाणा चुनावों में आम आदमी पार्टी के पूरी ताकत से उतरने से कांग्रेस को नुकसान पहुँच सकता है। पड़ोसी राज्य पंजाब में सरकार बनाने के बाद से ही आपके हौसले बुलंद हैं और अपने नेता अरविंद केजरीवाल के जेल से रिहा होने के बाद उसके कार्यकर्ता और भी ज्यादा जोश में नजर आ रहे हैं। साथ ही दिल्ली के सीएम की पत्नी सुनीता केजरीवाल के साथ साथ पार्टी के बाकी नेता भी प्रचार प्रसार में कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं। सियासी पंडितों का मानना है कि आपके प्रचार अभियान को जितनी गति मिलेगी, बीजेपी विरोधी वोट उतना ही बढ़ेगा, जिससे कांग्रेस को नुकसान और भगवा दल को फायदा हो सकता है। दिल्ली से लेकर पंजाब तक, गोवा से गुजरात तक हर चुनाव में आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस की कीमत पर ही अपनी जमीन तैयार की है। दिल्ली और पंजाब में पार्टी ने प्रचंड जीत हासिल करते हुए कांग्रेस को जहाँ सत्ता से बाहर कर दिया, वहीं गोवा और गुजरात में उसकी दुर्गति का बड़ा कारण बनी। दिल्ली का उदाहरण ले तो 2020 के विधानसभा चुनावों में आपको 70 में से बासठ और बीजेपी को 8 सीटें मिली थी, जबकि 2013 तक सूबे की सत्ता में रही कांग्रेस लगातार दूसरी बार शून्य पर सिमट गई थी। वहीं 2022 के पंजाब चुनावों में जहाँ आप 117 में से बानवे सीटें जीतकर सत्ता में आई, वहीं मात्र 18 सीटें लाकर कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई। बीजेपी हालाँकि दो ही सीटें जीत पाई, लेकिन उसका वोट प्रतिशत यहाँ भी बढ़ा। अब सवाल यह उठता है कि क्या हरियाणा में भी आप और कांग्रेस के बीच मुकाबले का पुराना इतिहास दोहराया जाएगा? एक्सपर्ट का मानना है कि अगर आप हरियाणा में मजबूती से लड़ाई लड़ती है तो यह कांग्रेस के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। गोवा और गुजरात में यह देखा जा चुका है कि भले ही आपने इन राज्यों में हुए विधानसभा चुनावों में बहुत ज़्यादा सीटें न जीती हो, लेकिन सेंध कांग्रेस के वोट बैंक में ही लगी और अब बीजेपी फायदे में रही। गोवा में 2022 में हुए चुनावों में आपको 6.8 फीसदी वोट मिले, जबकि गुजरात में उसे बारह दशमलव बानवे फीसदी लोगों ने वोट किया था। इन दोनों ही चुनावों में जहाँ कांग्रेस का वोट शेयर घटा था, वहीं बीजेपी के वोट बढ़े थे और उसने दोनों ही राज्यों में सरकार बनाई थी। अब देखना यह है कि हरियाणा के चुनावों में आप बनाम कांग्रेस की लड़ाई क्या गुल खिलाती है।
आपके सुशील गुप्ता के बयान से समझा जा सकता है कि अब आप हरियाणा में पहले से कहीं ज़्यादा मजबूती से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। इतिहास देखा जाए तो जिन राज्यों में आप मजबूती से लड़ी, वहां कांग्रेस का नुकसान होता रहा है और यह बात देश की सबसे पुरानी पार्टी को परेशानी में डाल सकती है। हरियाणा आपके अध्यक्ष गुप्ता ने दिल्ली के मुख्यमंत्री को जमानत देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले की सराहना करते हुए कहा, हम अब दोगुनी ताकत के साथ चुनाव लड़ेंगे। केजरीवाल जल्द ही हरियाणा में अपना अभियान शुरू करेंगे। हरियाणा में 5 अक्टूबर को होने वाले विधानसभा चुनाव में आप अकेले अपने दम पर लड़ रही है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। आगे की अपडेट के लिए बने रहिए live tv news के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।